नट्र साब, सैक्स एक ऐसा विशे हैं जिसके उपर आम दोर पर चर्चा करना उचित नहीं माना जाता है। भारतिय संस्पृत्ती में तो खास करके इस बात को काफी चुपा कर रखा जाता है। जबकि ये जीवन का अविभाज्य अंगम कह सकते हैं। क्योंकि इसके बिना दुनिया नहीं चलता है। सैक्स अगर नहीं रहा तो फिर ना तो कुछ हो पाएंगा ना कुछ हो कुछ हो कि आम तोर पर सैक्स एक ऐसा विशा है कि इसके उपर चर्चा करना उचित नहीं माना जाता। लेकिन हम हमारी चैनल के माध्यम से आप जैसे अनुभवी डाक्टर के माध्यम से जो लोगों की समस्या है उनको अगर उसे समाधान मिले हमारा यह उद्देश है। दिन बार उसके दिमाग में होई विचार चलते है कि यार मेरा जैसा होगा। तो इक शिग्रपतन सबसे बड़ी समझ से इसके क्या कारण हो सकते है। अपने अच्छा सवाल किया। क्या है कि शिग्रपतन जो है वो कि पुरुष और स्त्री दोनों को समाधान नहीं मिलता है। तब तक मतलब समाधान मिलने तक वो संभोग प्रक्रिया या कामक्रिडा चालू रहा है ना चाहिए। बहुत जल्दी में संबख करना कभी होता है करने कि संब आ के समय कम्रे cuánt करे बच्चे उट जाते हैं जनदी करना है जादी के पहले कहीं, बादलब six worker के पास में जाते हैं, फिर वहां कुछ comment कर देती है, उसको तो पढ़े देती है कि जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी जले जाओ, तो उसमें उनका यहां कि जल्दी करना पड़ता, ऐसे इसमें उसकी फिर habit हो जाती है, जल्दी जल्दी कहीं बगीचे में जारे महां कर रहे हैं, जहां भी मिले महां फटाफट कारेकरम कर देने का है, जल्दी जल्दी निकल जाने का है, ऐसे होता है, घर में भी बिर ऐसा कभी होता है, कोई आ जाएंगा, और दरवाजा कोई मतलब खुला रखे है, ऐसा मतलब अंदर से बंद न जो परकार से भय भय हो जाता है तो आप का ऐसा सेक्स बीमारी को किस नजरी से देखते हैं यह मानसिक है या शारी रिखा है यह बीमारी क्या है कि लोगों को उनके मन में काफी सारी डाउट रहते हैं कि इतने समय तक चाला है यह जाए पौन फिल्म लेखते हैं उसमें अलग अलग तरह के सेक्स करते फे लोग देखते हैं कि 15-20 अज़ा गंटा एक घंटा सेक्स चालू है उसमें फिर लोगों को ऐसा लगता है कि 15-20 अज़ा गंटा एक घंटा चलना चाहिए और तभी फिर वोई समय मतलब वोई समय जो है वो सही है तो ऐसा उसमें कुछ भी नहीं है दोनों को समाधान मिलना चाहिए उतना वो चलना चाहिए जह पहना लोगों में एक भ्रामक यह हो गया कि हमारा जो हम देखते हैं पौ यह बात डाक्टर साब काफी अनुव हो भी कई सालों से इस चेत्र में तो जो भी आज डाक्टर साब सलाह दे रहे हैं आप उसको मानिए क्योंकि यह ऐसा कुछ होता नहीं है एक स्ववाइक प्रकृतिया होती है जो प्रकृति ने हमें दी है तो उसमें ही सब कुछ होता है हुआ हुआ है